स्वागत है आप सभी का आज के एक और वीडियो में। एंड इस वीडियो में एक वेबसाइट के बारे में आपको बताना चाहता हूं जिसके बारे में डॉक्टर तारिक सर ने लास्ट वेबिनार में अपडेट दिया था। डॉक्टर तारिक सर यानी कि जो इजिप्ट ऑफिस की रिगार्डिंग सभी चीज़ों को देखते हैं, मैनेज करते हैं, उन्होंने एक अपडेट दिया था जिसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। Doctor Tariq sir managing director के साथ हेड ऑफिस से रिलेटेड कुछ काम कर रहे हैं और चार से पाँच प्रोजेक्ट्स के लिए स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं चार से पाँच प्रोजेक्ट्स के लिए। और उन्होंने ये भी बताया कि सी लेवल एग्जीक्यूटिव्स के साथ यानी कि अधिकारियों के साथ काम करने वाली ह्यूज कंपनीज़ के लिए यानी कि बड़ी कंपनीज़ के लिए कॉरपोरेट स्ट्रक्चर के साथ काम कर रहे हैं ताकि स्ट्रैटेजी मैपिंग से लेकर विजन क्राफ्टिंग के लिए onpassive की पोजीशन बनाई जा सके। यानी कि यहाँ पर फ्यूचर प्लानिंग की बात की जा रही है। इसके लिए हमारे पास यानी कि onpassive के पास फ्यूचरिस्टिक प्लान के अनुसार दो सौ से अधिक परामर्श है। और onpassive की पोजीशन के लिए यानी कि इस प्रोजेक्ट के बारे में बोलने के लिए, बात करने के लिए हमारे पास यानी कि डॉक्टर तारिक सर के पास बिजनेसमैन से कई इनविटेशंस भी मिल रही हैं। यानी कि जो बिजनेसमैन है, कई सारे बिजनेसमैन हैं जिनसे डॉक्टर तारिक सर को इनविटेशंस भी मिली है बात करने के लिए। और पूरी दुनिया में अंग्रेज़ी और अरबी में ग्लोबल बिजनेस मैनेजमेंट वेबसाइट को लॉन्च करने की बात कर रहे हैं, इसलिए डेटा को क्लासीफाइंग करने में बिजी हैं। सो डॉक्टर तारिक सर ने बताया कि हमने टू लैंग्वेज यानी कि दो लैंग्वेज अंग्रेज़ी और अरबी में global business training website create की है। इसके साथ में उन्होंने ये भी बताया कि भारत में ट्रेनिंग एंड कोचिंग डिपार्टमेंट भी है, जहां पर बिजनेस कंसल्टेंट की हाई डिमांड है, तो वहां पर इस वेबसाइट को यूज किया जा सकता है। इस वेबसाइट को कंसल्टिंग एंड ट्रेनिंग के रूप में सी लेवल एग्जीक्यूटिव्स के लिए अवेलेबल कराने के लिए लॉन्च किया जा रहा है। डॉक्टर तारिक सर ये सब क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि उनका इस फील्ड की रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा नॉलेज भी है एंड एक्सपीरियंस भी है। उन्होंने ये भी बताया कि बिजनेस कोचिंग सर्विस हमारा नया गेम है और ऐसी तीन कंपनियां जो केवल वेबसाइटों के ज़रिए भारी मात्रा में पैसा कमा रही हैं और वे इंटरनेशनल कंपनीज़ को भी टारगेट कर रही हैं, इसलिए हमने global business training website create की है जिसके लिए top training and government coach के साथ काम किया गया है विथ हाई डिमांड। और onpassive को training department and coaching services की हाई डिमांड प्राप्त हुई है, जिससे onpassive को बिजनेस कंसल्टेशन के लिए एक ट्रस्टेड सोर्स के रूप में पोजीशन मिला है। सो onpassive ने जो बिजनेस एंड ट्रेनिंग की रिगार्डिंग वेबसाइट क्रिएट किया है, तो ये वेबसाइट onpassive के लिए एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स हो चुका है, यानी कि onpassive इस वेबसाइट के ज़रिए भी अर्निंग करेगी। तो हमारे पास यानी कि onpassive में आने वाले टाइम में बहुत सारे सोर्सेज रहने वाले हैं जिसके ज़रिए onpassive income जनरेट करेगी और हमारे पास भी बहुत सारे सोर्सेज रहेंगे जिसके ज़रिए हम इनकम जनरेट करेंगे। I hope ये पॉइंट आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा।